हेलो दोस्तों, मैं हूं अनमोल, स्वागत करता हूं आपका मेरे यूट्यूब चैनल बीइंग Student में। आज की वीडियो में देखने वाले हैं डिजिटल इंडिया पर हिंदी निबंध। दोस्तों वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें समझ में आए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। डिजिटल भारत प्रोग्राम भारत को समृद्ध करने की दिशा में भारत सरकार की नई पहल है। इसका प्रमुख उद्देश्य देश को विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में नए कीर्तिमान गढ़ना है। इसके द्वारा देश को डिजिटली रूप से सशक्त करना एकमेव लक्ष्य है। वर्तमान युग में आज वही देश आगे है जिसने विज्ञान और तकनीकी को अपने देश की तरक्की का माध्यम बना लिया है। प्राय इसके गुण दोष को लेकर मंत्रणाएं होती रहती है। डिजिटल भारत की शुरुआत एक कार्यक्रम दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में टाटा ग्रुप के चेयरमैन साइरस मिस्त्री, आईआरएल के चेयरमैन और प्रबंधक निदेशक मुकेश अंबानी, विप्रो के चेयरमैन अजीम प्रेमजी आदि जैसे दिग्गज उद्योगपतियों की उपस्थिति में 1 जुलाई 2015 को डिजिटल इंडिया अभियान के नाम से शुरू किया गया। देश को डिजिटल रूप से विकसित करने और देश के IT संस्थान में सुधार करने के लिए डिजिटल इंडिया महत्वपूर्ण पहल है। डिजिटल इंडिया अभियान की विभिन्न योजनाओं जैसे डिजिटल लॉकर, राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल, ई स्वास्थ्य, ई शिक्षा, ई साइन आदि को शुरू करके इस कार्यक्रम का अनावरण किया गया है। 2015 में भारत सरकार द्वारा आयोजित एक विशाल संकलन जिसे डिजिटल इंडिया के रूप में जाना जाता है, इसने देश के विभिन्न क्षेत्रों में सरकारी सेवाओं तथा आसानी से पहुँचने के लिए लागू किया। देश भर में लोग इस कार्यक्रम के तहत प्रौद्योगिकी पहुँच में सुधार करते हैं। डिजिटल इंडिया का उद्देश्य देश को डिजिटल सक्षम समाज में परिवर्तित करना है। यह सुनिश्चित करता है कि सरकारी सुविधाएँ इलेक्ट्रॉनिक रूप से निवासियों को उपलब्ध हो। उपसंहार 1 जुलाई 2015 को शुरू किया गया। यह ग्रामीण लोगों को हाई स्पीड इंटरनेट नेटवर्क से जोड़ने के लिए आवश्यक देशव्यापी कार्यक्रम है। डिजिटल इंडिया का समाज के हर हिस्से के लोगों पर गहरा प्रभाव पड़ा है। इसका समाज की प्रगति और व्यक्तिगत जीवन पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है।
इस कार्यक्रम के तहत देश भर में अट्ठाईस हज़ार बीपीओ नौकरियों के सृजन का अवसर है। इसने प्रत्येक ग्राम पंचायत में एक कॉमन सर्विस सेंटर की भी व्यवस्था की है। तो दोस्तों, ये थी वीडियो। आशा करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।